नमस्कार दोस्तों, मैं Pulkit mohan singla, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज हम इस विषय में बात करेंगे कि NAVRATRON MEIN PRET ROGIYON को क्या करना चाहिए। दोस्तों माँ दुर्गा के, माता रानी के नवरात्रे चल रहे हैं। हालांकि माँ के नौ रूपों की आराधना होती है और हर दिन एक देवी का दिन होता है और जिस दिन उनकी एक नियमित रूप से आराधना होती है, एक नियमित तरीके से विधान से आराधना होती है। और बहुत लोगों ने अपने घर में माता की जोत भी लग, जलाई होगी, नारियल भी रखा होगा, हर चीज़ की होगी। पर जो खासकर pret रोगी हैं उनके लिए NAVRATRON का लाभ वो कैसे उठा सकते हैं। दोस्तों NAVRATRON में आप माँ दुर्गा से प्रार्थना कर सकते हो और उसमें जो एक स्वरूप है माता का, माँ काली का, इस स्वरूप की प्रार्थना आपको रोज़ करनी है। हालांकि माँ कालरात्रि का दिन भी एक है, पर आपको माँ काली का स्वरूप हर दिन मानते हुए आपने रोज़ उनकी आराधना करनी है, क्योंकि आप pret रोगी हो। माँ काली हर तरीके के दुष्टों का ये समझ लीजिए अंत करने वाली माता है और कोई भी रोगी ऐसा नहीं है जिसको रिलीफ ना मिले माँ काली की उपासना से। क्योंकि जब आप माँ काली की पूजा करना शुरू करते हैं तो आपकी इंट्यूशन लेवल बढ़ने लगता है, आपको लोगों की सच्चाई पता लगने लगती है, जो आपके जीवन में विरोधी हैं, जो शत्रु हैं, उनकी सच्चाई पता लगने लगती है। माँ काली सपने में दिखने लगती है। यहाँ तक कि माँ काली आपको ये समझ लो एक दृश्य के माध्यम से भी दिखाती है कि आपने कहाँ क्या किया और क्या हो सकता है आपके साथ, कौन इंसान कैसा है। और माँ काली के दर्शन बहुत इजीली हो जाते हैं सपनों में, अगर आप पूरी श्रद्धा से माता की उपासना करते हो तो। आपने सिर्फ एक मंत्र करना है माँ काली का, नवारण मंत्र, जो सबसे खूबसूरत मंत्र है और जो माता की कृपा बहुत जल्दी देता है। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चै, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चै, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चै। कोशिश कीजिए इसको जितना कर सकते हैं करिए। आप एटलीस्ट 108 बार यानी कि एक माला तो रोज़ कर लीजिए। अगर एक माला के फेर में आप नहीं कर सकते तो आप नियमित रूप से रोज़ उसको लगातार चैंट कीजिए। दिन में भी कीजिए, रात में भी कीजिए। रात को नींद नहीं आती तो माँ काली के मंत्र का जाप कीजिए, शाम को भी कीजिए, सुबह भी कीजिए। जितना ज़्यादा NAVRATRON में आप माँ काली का मंत्र ये करोगे, नवारण मंत्र, आपको बहुत रिलीफ मिलेगा। बहुत लोग कहेंगे हम मंत्र उस पर यूट्यूब पे चला के बैठ जाते हैं, बैकग्राउंड में चलता रहता है, वो चीज़ उपासना नहीं है। तो अपने आप को भी मत ओवर स्मार्ट बनिए और भगवान को भी बेवकूफ़ मत समझिए। आपने बैकग्राउंड में मंत्र चला दिया, वो लगातार बज रहा है और आप अपने कामों में लग रहे हो, टीवी देख रहे हो, खाना बना रहे हो, अपने सारे काम कर रहे हो, आपका ना वहाँ ध्यान है। आप किसी भी रूप में उस जो कान में बज रहा है उससे जुड़े हुए नहीं हो, क्योंकि वो फ़ोन में बजता रहता है या डैक पे बज रहा है। आप अपने बिज़ी हो अपने काम में, आपकी पूरी कंसंट्रेशन अपने काम में लगी हुई है, अपने घर की वरीज में लगी हुई है, अपनी बाकी चीज़ में लगी हुई है। आपको मन से, तन से, आत्मा से पूरा जुड़ना पड़ेगा उस मंत्र से, तब जाके माँ काली प्रसन्न होती हैं, तब जाके ये शक्तियाँ ये एहसास करती हैं कि हाँ आप वाकई में इनकी मदद चाहते हो। बैकग्राउंड में चल रहा है, जैसे कि किसी होटल में म्यूज़िक चल रहा होता है, आपका ध्यान गया नहीं गया, आप अपने लग रहे हो बाकी कामों में, तो वो चीज़ मत कीजिए, वो बिल्कुल गलत है। आप खुद अपनी जीवा का प्रयोग कीजिए, अपनी आत्मा को, अपने शरीर को इसमें शामिल कीजिए और माँ काली के मंत्र का उच्चारण कीजिए। मैं ये नहीं कह रहा कि आप सुबह से शाम तक एक जगह बैठ जाओ और मंत्र करते रहो। आप अपने नियमित रूप के रोज़ के काम, खाना बनाना वगैरह सब, घर की सफाई, सब चीज़ जो भी आप घर में काम कर रहे हो, सैर करने जा रहे हो पार्क में, कुछ भी कर रहे हो, आप माँ काली का मंत्र बोलते रहिए। मुंह से बोल दीजिए या मानसिक जाप कर लीजिए, मनी मन कर लीजिए। जब आप लगातार इस चीज़ को करोगे तब जाके आपको रिजल्ट्स मिलेंगे, तब आपको वाकई में फेवर्स मिलेंगे, आपको वाकई में माँ काली के दर्शन सपने में हो जाएंगे और बहुत जल्दी होते हैं। क्यों मैक्सिमम तांत्रिक माँ काली की आराधना करते हैं? क्यों? क्योंकि सिद्धियाँ मिलती हैं, शक्तियाँ मिलती हैं, इंट्यूशन मिलती है, थर्ड आई खुलती है, ट्रुथ मिलता है, विजडम मिलता है, आपको शत्रुओं पे जीत मिलती है, शत्रु भय दूर होता है और नकारात्मक ऊर्जाएं तो दूर हो ही जाती है, उनकी तो कोई औकात ही नहीं है। तो इसलिए माँ काली के मंत्र का जाप कीजिए, नवारण मंत्र का, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। आप चाहे माँ काली की प्रतिमा भी अपने घर में रख सकते हैं, उनके सामने रोज़ रात को 12 बजे आपने सरसों के तेल का दीपक जलाना है। लिख लीजिए इसको, माँ काली की कोई भी तस्वीर या मूर्ति अपने घर में रखिए और उनके सामने सरसों के तेल का दीपक रोज़ रात को 12 बजे जलाना है आपने। और ये माँ काली का मंत्र ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे बैठ के थोड़ी देर पाठ कर लीजिए। आप रोज़ इस मंत्र को कीजिए, आपको ये NAVRATRON का टाइम ही इतना बेनिफिशियल हो जाएगा आपके लिए कि आप सोच नहीं सकते। और जब आप इस मंत्र को करते हैं, माँ से प्रार्थना कीजिए, हे माँ मेरी इस परेशानी को दूर कीजिए, हे माँ मैं pret रोगी हूँ, मेरे रोग को ठीक कीजिए, जो भी नकारात्मक ऊर्जाएं मेरे अंदर है उनको बाहर निकाल दीजिए, माँ मेरे अंदर जो भी नकारात्मक ऊर्जाएं उन्हें अपने चरणों में स्थान दे दो। माँ माता के आगे ये गुहार लगाइए जब आप जोत जलाएं, और माता का जितना ज़्यादा आप कर सकते हैं ये मंत्र कीजिए। और हमारी धुनी करते वक्त भी आप ओम ओम ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे बोल सकते हैं, बहुत लाभ होगा। नारियल का utara करते हैं जब हमारा, तो भी ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे स्वाहा। जैसे नारियल लिया हमारा, माथे पे रखा, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे बोलना शुरू किया और अपने ऊपर से 7 दफ़ा एंटी क्लॉकवाइज घुमा के जब उसको हवन कुंड में डाला जलाने के लिए, तब भी ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडा विच्चे स्वाहा। बहुत जल्दी रिजल्ट्स मिलेंगे, बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे।
pret रोगियों को NAVRATRON MEIN माँ काली के मंत्र का जाप करना ही करना चाहिए। और अब आप बहुत लोग पूछेंगे अगर कोई pret रोगी नहीं है तो वो भी कर सकता है, हाँ वो भी कर सकता है, उसको भी बेनिफिट मिलेगा। आपके जीवन में क्या होने वाली घटनाएँ हैं वो भी आपको पता लग जाएँगी, जिसे कहते हैं ना सिक्स्थ सेंस, वो आपकी जागृत हो जाएगी, क्योंकि माँ काली खुद आपकी स्वयं मदद करेगी। जो भी माँ काली की उपासना करता है उसको बहुत जल्दी दर्शन होते हैं, बहुत जल्दी सपनों में माता आने लगती है, दृश्य दिखाने लगती है। एक बात का हमेशा ध्यान रखिएगा कि मीट मांस और शराब का, अंडे का सेवन मत कीजिए। बहुत लोग ये बेवकूफ़ी करते हैं, सोचते हैं अरे माता को भी ये सब चढ़ता है, ऐसा कुछ भी नहीं चढ़ता। माता को कभी भी तामसिक भोजन नहीं चढ़ते, कभी भी मदिरा नहीं चढ़ती। तो खुद अपना जीभ का स्वाद के चक्कर में ना खुद को बेवकूफ़ बनाओ, ना भगवान को यूं ही समझो। तो मीट मांस अंडा शराब मछली आपको छोड़ना होगा, चाहे आप बॉडी बना रहे हो तो भी छोड़ना होगा। मुझे इतने लोग सवाल करते हैं कि मुझे कल एक बॉडी बिल्डर का कंसल्टेशन आया और वो किसी चे-, अ, पता नहीं किस प्रोग्राम के लिए तैयारी कर रहा है, तो उसने कहा कि मैं मीट मांस नहीं छोड़ सकता, पर मैं ट्यूसडे को तो नहीं खाता, ट्यूसडे को मैं रात के 12 बजे खा लेता हूँ क्योंकि वेडनेसडे लग गया। तो इस तरह भगवान को बेवकूफ़ मत समझो। और पता नहीं, और पहले भी एक बारी मुझे इस तरीके का सवाल आया था कि ट्यूसडे को हम 12 बजे खा लें तो क्या वेडनेसडे लग गया तो ट्यूसडे हनुमान जी का दिन है, वो तो निकल गया। तो आप ये मत सोचो कि भगवान बेवकूफ़ है या उन्हें पता नहीं है। आप कभी भी मीट मांस खाओ, आप जानवर की लाश खा रहे हो, इस बात को समझो। और उस जानवर की हत्या की जा रही है आपके कारण, क्योंकि आपको उसकी लाश के टुकड़े खाने हैं। तो वो चाहे फिर दिन कोई भी हो, वो दिन अशुभ ही है, क्योंकि आपने अपने शरीर को कब्रिस्तान बना लिया। और लाशें, अब कोई भी जानवर सड़क पर मर जाता है, सड़ने लगता है, बदबू होती है, उल्टी आती है, वहां से आप निकल भी नहीं सकते हैं, और उसको आप अपने पेट में खा रहे हो। तो इससे ज़्यादा बड़ी गिरावट आप खुद के साथ क्या कर रहे हो, अपने शरीर के साथ क्या कर रहे हो, अपने शरीर को कब्रिस्तान बना रहे हो और मासूम जानवरों की जानें जा रही हैं सिर्फ आपके कारण, क्योंकि आपको जीभ का स्वाद लेना है, क्योंकि आपको उनकी निर्मम हत्या करवा के उनकी लाशों के टुकड़े हजम करने हैं। तो आप इसको करके सोचते हो अगर कि मैं सत्कर्म और कर लूँ, साथ में दान पुण्य कर लूँ, बराबर हो जाएगा, ऐसा नहीं है। जो पाप कमा रहे हो वो पाप आपको नुकसान ज़रूर देगा। तो माँ काली की उपासना कर रहे हो तो मीट मांस अंडा शराब मछली आपको छोड़ना होगा। माता को आप मीठे का भोग लगा सकते हो, उससे भी माता प्रसन्न हो जाती हैं। और मेन चीज़ है, आप जाप कीजिए जितना ज़्यादा कर सकते हैं, फलों का भोग भी माता को लगा सकते हो। और pret रोगी जितने भी हैं वो इस बात का ध्यान रखें, इस दौरान मैक्सिमम माता का उपासना करें और माता के नाम पे जो है हमेशा एक बिलीफ रखें, विश्वास रखें, ये सोचें कि माता आपकी रक्षा कर रही हैं। और धुनी करते वक्त भी माता का मंत्र बोलें, उतारे करते हुए भी बोलें। मंत्र याद नहीं रहता, याद कर लो मंत्र को और तब बोलो लगातार। बैकग्राउंड में मंत्र चला के अपना काम कर रहे हो तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है।
तो इन NAVRATRON में ज़रूर फ़ायदा उठाएं इस अपॉर्चुनिटी का और माँ काली की उपासना करें। वो pret वाहिनी है, कोई भी नकारात्मक ऊर्जा उनके आगे नहीं टिक सकती, तो उनकी उपासना जितनी कर सकते हो आप कीजिए। मंत्र आप सबको पता ही है, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, जितना कर सकते हो कीजिए। धुनी आप super platinum कर सकते हो इस दौरान, सुपर गोल्ड धुनी से भी माता की आराधना कर सकते हो, और जो आप हमारे यहाँ से मंगा सकते हो, nariyal उतारे भी मंगा सकते हो। आपको mobile number 8130331007 पे whatsapp मैसेज करना होगा। अगेन कल परसों मुझे किसी ने पूछा कि आप धुनी और nariyal के बारे में एंड में बताते हो, तब तक पूरी वीडियो हम सुन के लोग आगे चल देते हैं तो उन्हें पता नहीं लग पाता कि आप इसकी रेमेडी भी दे रहे हो, तो आप धुनी और nariyal के बारे में पहले क्यों नहीं बताते। मैं पहले भी ये बात बता चुका हूँ कि मेरा गोल है आपको ज्ञान देना, आपको नॉलेज देना, ताकि आपके साथ कभी कुछ गलत ना हो। जो लोग ऑलरेडी इस चीज़ से ग्रसित हो चुके हैं, ब्लैक मैजिक से या negativity से, उनके लिए मैंने धुनी और nariyal निकाले हैं, protection locket निकाला है। तो पहले मेरा जो मेन पर्पस है आपको नॉलेज देना, वो मैं देता हूँ, और एंड में अगर आपको चाहिए, अगर आप bhoot pret से ग्रसित हो, negativity से ग्रसित हो, ब्लैक मैजिक से ग्रसित हो, किसी भी तरीके का काला जादू आप पे कर रखा है, टोटके लोग आप पे करते हैं, वशीकरण करते हैं, तब आप मेरी रेमेडी लीजिए, आपको फ़ायदा होगा, ताकि आप घर बैठे ठीक हो सकें। Protection locket लीजिए, पहनिए, हमेशा रक्षा करेगा। पर जो मेरा मेन पर्पज़ है आपको ज्ञान देने का, वो मेरे लिए पहली प्रायोरिटी है। तो वीडियो को एंड तक आप सुनिए, जो भी नए जुड़ रहे हैं वो भी सुनिए। हमारे यहाँ धुनी भी मिलती है, nariyal के उतारे भी मिलते हैं, जिससे बड़े से बड़े ब्लैक मैजिक कट जाते हैं, काले जादू कट जाते हैं, जिसने भी किया हो, और negativity भी दूर हो जाती है, vastudosh भी दूर हो जाता है, और protection होती है आपकी हर तरीके की स्पिरिट से। तो आप जो है एंड में पूरी वीडियो सुनेंगे तो आपको एंड में इसके विषय में मैं बताता हूँ, हर वीडियो में बताता हूँ। और आप mobile number 8130331007 पे whatsapp मैसेज करके कंसल्ट कर सकते हो, मुझसे फ़ोन पे बात कर सकते हो और अपनी remedies, पर्सनल remedies ले सकते हो अपने केस के हिसाब से। तो इसी तरह सुनते रहिए, प्यार देते रहिए। मैं हूँ आपका दोस्त Pulkit mohan singla।